नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करना चाहूँगा आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है गवर्नमेंट जॉब्स एनालिसिस। तो दोस्तों के जैसे कि आपको पता है कि मैंने तीन दिन पहले अपने चैनल पे वीडियो बनाई थी जिसका टाइटल था ASSAM RIFLESUPCOMING RECRUITMENT, जिसका मैंने RTI भी की थी आसाम राइफल से जानने के लिए कि इसमें आने वाली वैकेंसी कौन सी होने वाली है और वैकेंसी कब तक निकल सकती है। दोस्तों अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो जाके देख लें। ये दोस्तों ये है वीडियो वाली जो मैंने तीन दिन पहले वीडियो बनाई थी जिसपे छह सौ पचासी व्यू गए हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये वीडियो दोस्तों थी, इसके ऊपर मैंने आपका, अ, थंबनेल पे आप देख सकते हो, मैंने पूछा था कि RTI की थी मैंने आसाम राइफल को, मैंने पूछा था कि ट्रेड्समैन एंड टेक्निकल की पोजीशन कब आएगी और सोल्जर क्लर्क, वारंट अफसर और बाकी अन्य पदों की वैकेंसी कब तक आएगी। ये मैंने पूछा था RTI करके आसाम राइफल को दोस्तों। तो उसका RTI जो मैंने भरी थी, अ, सेकेंड जुलाई को, जिसका दोस्तों मुझे अपडेट मिल चुका है। तो RTI का रिप्लाई दोस्तों आ चुका है और मैं सबसे पहले आपको RTI की तरफ ले जाना चाहूँगा दोस्तों कि RTI में क्या लिख रखा है, ठीक है। तो गाइस मैं सबसे पहले आपको ले चलता हूँ RTI की तरफ। तो दोस्तों आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसको गाइस मैं लिटिल बिट थोड़ा साफ कर लेता हूँ, अ, थोड़ा सा मुझे ख़राब लग रहा है। तो गाइस RTI का दोस्तों आप, आपके सामने है दोस्तों, ये उनका, अ, ऑफिशियली, ऑफिशियली RTI का रिप्लाई आया था दोस्तों। तो मैं सबसे पहले आपको इसे अवगत करवा देता हूँ कि क्या लिखा था। पंजीकृत डाक द्वारा भारत सरकार गृह मंत्रालय महानिदेशालय असम राइफल शिलोंग में इनके हेड ऑफिस है। तो तीन जुलाई को उनका दोस्तों, अ, RTI डिस्पोज कर दी थी। मेरा नाम अजय राणा, ये मेरे RTI का नंबर, ठीक है, ये मेरा एड्रेस है दोस्तों, ओके। अब मैं थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन नीचे करता हूँ तो RTI में क्या लिख रखा है दोस्तों, ठीक है, जो मैं जानना चाहूँगा और आप भी जानना चाहोगे कि RTI में क्या लिख रखा है दोस्तों, ओके। तो दोस्तों RTI में लिख रखा है सूचना अधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच, ओके, दो हज़ार पाँच के अंतर्गत महोदय जी नंबर वन, इस निदेशालय में दिनांक दो जुलाई को प्राप्त सूचना अधिकार RTI प्रार्थना पंजीकरण संख्या आसाम राइफल दिनांक तीस जून के संदर्भ में, ठीक है, जो मैंने RTI की थी उसके संदर्भ में दोस्तों ये बता रहे हैं। नंबर दो, आपको ये अवगत कराया जाता है कि सूचना अधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच की धारा चौबीस और अधिनियम की अनुसूची, अ, शेष दो के अनुसार आसाम राइफल को सूचना ना देने की छूट दी गई है दोस्तों, ठीक है। नंबर थ्री, इस संगठन की प्रथम अपील प्राधिकारी अपर महा, महानिदेशक मुख्यालय महानिदेशालय असम राइफल लाइट कोर शिलोंग ये है दोस्तों। शिलोंग यानी कि आसाम राइफल की तरफ से अपडेट आ गया है मेरे RTI का दोस्तों, उन्होंने जवाब दे दिया है। जवाब मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ कि जवाब में लिखा क्या है, आपको भी समझ नहीं आ रहा होगा, मैं आपको अच्छे से अवगत करवा देता हूँ। तो उन्होंने बोल दिया है कि हमें सूचना ना देना की छूट दी गई है, यानी कि वो सूचना नहीं दे सकते हैं भर्ती के बारे में दोस्तों, ठीक है। तो आपको बिल्कुल क्लियर आउट हो गया होगा दोस्तों, जो मैंने RTI की थी ट्रेड्समैन के लिए, अ, ट्रेड्समैन एंड टेक्निकल के पोजीशन के लिए, साथ ही साथ सोल्जर, जीडी, क्लर्क और वारंट अफसर और अन्य पदों के लिए जो मैंने RTI की थी जानने के लिए कि इसके पद कब तक निकल सकते हैं दोस्तों, तो उनके ऊपर उन्होंने बिल्कुल खारिज कर दिया है और इनकी तरफ से कहा, कहा गया है कि इनको पूरी छूट मिल जाती है 2005 की धारा 24 की तरफ से कि इन्हें छूट, कि इन्हें असम राइफल को सूचना ना देने की छूट दी गई है। इन असम राइफल की मर्जी है कि छूट देनी है या नहीं देनी है, सूचना देनी है या नहीं देनी है। तो असम राइफल ने दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से, इस RTI के माध्यम से बिल्कुल कवर अप कर दिया है कि वो बिल्कुल भी बिल्कुल भी इंफॉर्मेशन नहीं देंगे, क्योंकि चौबीस, दो हज़ार पाँच की धारा 24 के अनुसार छूट नहीं दे सकते हैं वो दोस्तों, ठीक है। तो बात रही अब वैकेंसी की, तो इस साल वैकेंसीज नहीं आने वाली है असम राइफल की, ये बिल्कुल इस RTI के थ्रू हमें क्लियर हो चुका है, ठीक है। अगले साल अगर आती है तो कुछ ना कुछ हमें उससे मिलता जुलता अपडेट मिल जाता है, लेकिन अगले साल वैकेंसी आएगी दोस्तों, इस साल वैकेंसी नहीं आएगी असम राइफल की। चांसेस तो बन रहे थे कि सितंबर के माह में वैकेंसी निकल सकती है, लेकिन दोस्तों RTI के थ्रू इन्होंने बिल्कुल खारिज कर दिया है, ठीक है, बिल्कुल खारिज कर दिया कि वैकेंसी नहीं निकलेगी। ओके, तो ये तीन पॉइंट्स है दोस्तों, तीन पॉइंट्स को ढंग से पढ़ लीजिएगा। ओके, बिल्कुल ढंग से पढ़ लीजिएगा दोस्तों। तो ये बात है। और बाकी वैकेंसी दोस्तों इस साल नहीं आएगी असम राइफल की, तो इन्होंने सूचना के आधार पे, RTI के आधार पे रिप्लाई में बता दिया है कि इस साल वैकेंसी नहीं आएगी। अगले साल अगर वैकेंसी आएगी तो उसका अगर हम RTI करेंगे तो हमें उसके उससे मिलता जुलता कुछ रिप्लाई मिल जाएगा ज़रूर, लेकिन इस साल वैकेंसी चाहे ट्रेड्समैन हो, टेक्निकल हो, चाहे अन्य कोई भी पद हो, उसमें वैकेंसी नहीं निकलने वाली। तो यानी कि इस साल रैली नहीं होगी असम राइफल की। असम राइफल एक ऐसी फोर्स है जिसको मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स दोनों की सहयोग सपोर्ट मिलता है, ठीक है। काफ़ी अच्छी पैरामिलिट्री फोर्सेस मानी जाती है दोस्तों ये, और पैरामिलिट्री फोर्सेस कम डिफेंस फोर्सेस आप कह सकते हैं दोस्तों, क्योंकि इसके जो डीजी जो डीजी जो होते हैं वो इंडियन आर्मी से होते हैं। ओके, तो बिल्कुल खारिज कर दिया है असम राइफल की तरफ से। उनके जो लॉ ब्रांच है, कानून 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 ब्रांच है उनकी, कानून ब्रांच की तरफ से दोस्तों ये लेटर आया हुआ है कि उन्होंने बिल्कुल खारिज कर दिया कि हम कोई भी सूचना आपको नहीं दे सकते हैं किसी भी भर्ती या किसी भी अन्य चीज़ के बारे में दोस्तों। अगर कोई अगर आपको बंदा कोई यूट्यूब पे बोलता है कि हमें सूचना मिली है, हमें इन्फॉर्मेशन मिली है और RTI बताता है, झूठ झूठ वाली RTI बना के खुद से एडिट करके आपको बताता है, तो वो झूठ होगा दोस्तों। असम राइफल कभी भी अपनी इन्फॉर्मेशन लीक नहीं करेगी दोस्तों। इस साल वैकेंसीज नहीं आएंगी, इसलिए उन्होंने साफ मना कर दिया है कि कोई भी अपडेट नहीं दिया। अगले साल अगर वैकेंसी आएगी तो अगले साल हम अगर RTI करेंगे तो हमें कुछ ना कुछ मिलता जुलता मिल जाएगा, लेकिन इस साल वैकेंसीज नहीं आएंगी तो RTI में भी लिखा हुआ कि हम इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकते दोस्तों, ठीक है। तो ये था अपडेट आपका। तो ट्रेड्समैन की या टेक्निकल या फिर कोई भी अन्य रैली जो होगी असम राइफल की, इस साल नहीं आएगी, इस साल बिल्कुल भी नहीं रैली आएगी दोस्तों, ये बिल्कुल क्लियर आउट कर लो। बाकी ये जो कुछ भी अगर मुझे अपडेट मिलता है तो आपको मैं ज़रूर उसके साथ में अवगत कराऊंगा। जैसे कि आपको मैंने पहले ही कहा था, एक दो दिन वीडियो बनाने से पहले ही कहा था, मैंने एक वीडियो बनाई भी थी, उसमें मैंने आपको कहा था कि असम राइफल की इस साल वैकेंसी नहीं आएगी दोस्तों। तो उन्होंने भी RTI के थ्रू हमें भी ये यही रिप्लाई मिला कि इस साल वैकेंसी नहीं आएगी दोस्तों, ठीक है। तो छोटी सी वीडियो थी दोस्तों, और आशा करते हैं आपको हमारी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल सही लगे। इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। जय।